दोस्तों अगर आपका YouTube चैनल अभी अभी monetize हुआ है तो आपके Google AdSense एकाउंट में एक इस तरह का pop-up सो जरूर हुआ होगा यानि आपको US Text Form फिल करने का option जरूर मिल गया होगा तो दोस्तों अगर आप भी US Text Form फिल करना चाते हैं तो एक वीडियो आपके बहुत ही ज्यादा useful होने वाली है तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ सीधे अपने mobile phone के home screen पर और देखे किस तरीके से US Text Form को फिल करना है फिल करके किस तरीके से submit करना होता है इसका मैं आपको complete process इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो के description में आपको एक link मिल जाएगा जैसे ही आप उस पर click करेंगे तो आप Google AdSense की official website पर पहुँच जाएंगे उसके बाद आप अपना email id और password इंटर करके Google AdSense में login हो जाएंगे जैसे ही आप login हो जाएंगे तो आपके सामने एक इस तरह का notification आजाएगा जैसे की आप यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद नीचे आपको option मिल जाएगा manage text info का just आप उस पर click करेंगे तो चलिए हम click कर लेते हैं जैसे ही आप manage text info पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजाएगा जैसे की आप यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा add text info का जैसे की आप यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद आप इस पर click कर देंगे तो चलिए हम click कर लेते हैं जैसे ही आप add text info पर click करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा start text form का आप इस पर click कर देंगे तो चलिए हम इस पर click कर लेते हैं जैसे ही आप start text form पर click करेंगे तो आप re-direct हो जाएंगे अपने email id पर उसके बाद आप अपने email id का password इंटर करेंगे password इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा nest का आप यहाँ nest पर click करेंगे जैसे ही आप nest पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजाएगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपका account किस type का है अगर आपका account individual है तो आप first वाले को select करेंगे अगर आप individual नहीं है तो आप second वाले को select करेंगे तो हम यहाँ पर individual को select करेंगे उसके बाद nest अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि are you a citizen or resident of the United States मतलब अगर आपकी citizen United States है तो आप यहाँ पर as select करेंगे अगर नहीं है तो आप no select करेंगे उसके बाद nest अब यहाँ पर आपको दो form देखने को मिल रहे हैं एक w at ben और एक w at e c l मतलब अब इन दोनों form से आपको कौशा form को fill करना है तो आप यहाँ पर लिखा हुआ देख भी सकते हैं कि this form is most commonly used by non-US individuals मतलब अगर आप non-US individual हैं तो आप first वाले को select करेंगे यानि आपको w at ben form को fill करना है और अगर आप non-US individual हैं और आपका business account है तो आप second वाले को select करेंगे तो मेरा business account नहीं है यानि मुझे first वाले को select करना है उसके बाद हम यहाँ start w at ben form पर click कर देंगे तो चलिए हम click कर लेते हैं अब यहाँ पर आपको text identity में आपका नाम मिल जाएगा और जो second column है ओ optional है यानि अगर आप business नहीं करते हैं तो इस column को आपको बिल्कुल खाली छोड़ देना है आप यहाँ आई बटन पर click करके इसके बारे में अच्छे से read भी कर सकते हैं उसके बाद आपको नीचे एक column मिल जाएगा जिसमें लिखा है country, region, आप, city, जिव अब यहाँ पर आपको अपना country select कर लेना है आप जिस भी country के नागरिक हैं आप उस country को select कर लेंगे नमबर इंटर कर लेना है उसके बाद आपको next पर click कर देना है तो चलिए हम अपना pen card number इंटर कर लेते हैं और next पर click कर देते हैं अब यहाँ पर आपको मिल जाएगा permanent residence address का और नीचे आपको एक trick करने का option देगा तो इसको आपको trick कर देना है और नीचे आपको अपना address fill करना है एडरेस कौन सा fill करना है जो google adsense account बनाते वक्त आप अपना address दिये थे वही same address आपको नीचे fill कर लेना है तो चलिए जल्दी से हम यहाँ पर अपना address fill कर लेते हैं address fill करने के बाद नीचे आपको option मिल जाएगा mailing address और permanent address का तो दोनों same ही होता है तो आप इस पर trick करेंगे उसके बाद next अब यहाँ पर आपको मिल जाएगा text treaty तो इसमें आपको as करना है और नीचे आपको एक trick करने का option देगा इस पर आपको trick कर देना है उसके बाद नीचे आपको फिर से अपना country select कर लेना है तो चलिए हम यहाँ पर अपना country select कर लेते हैं उसके बाद special rates and condition में आप नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा service search as adsense κα आप इसपर click करेंगे तो चलिए हम click कर लेते हैं जैसे ही आप service पर click करेंगे तो नीचे आपको option मिल जाएगा article and paragraph का आप इसपर click करेंगे और यहाँ पर आप article 7 को select करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर option मिल जाएगा with holding rate का आप इस पर click करेंगे और यहाँ पर आप 0% reduce rate select कर लेंगे उसके बाद आप नीचे जाएगे और यहाँ पर आप इस पर trick कर देंगे तो चलिए हम trick कर लेते हैं trick करने के बाद नीचे जाएगे यहाँ पर आपको option मिल जाएगा motion picture end का आप इस पर trick करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको option मिल जाएगा article and paragraph आप इस पर click करेंगे और यहाँ पर आपको article 12 and paragraph को select कर लेना है तो चलिए हम select कर लेते हैं उसके बाद आपको इसमें with holding rate पर click करना है और यहाँ पर आपको reduce rate 15% select कर लेना है तो चलिए हम select कर लेते हैं उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक trick मिल जाएगा आप इस पर trick करेंगे और नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा other copyright का आप इस पर click करेंगे तो चलिए हम click कर लेते हैं जैसे इस पर click करेंगे तो यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा article and paragraph इस पर click करेंगे और यहाँ पर आप article 12 select करेंगे और withholding rate में आप 15% reduce rate select कर लेंगे उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको trick कर लेना है उसके बाद नीचे जाना है तो आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा next का आपको इस पर click कर देना है तो चलिए हम click कर लेते हैं जैसे ही आप next पर click करेंगे तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका form तयार हो गया है अब आपको बस करना क्या है आपको यहाँ पर trick कर देना है उसके बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा next का आपको इस पर click कर देना है उसके बाद आप नीचे जाएंगे और यहाँ पर आपको full legal name पूछा जाएगा तो यहाँ पर आपको अपना name इंटर कर देना है और उपर आपको आपसन मिल जाएगा एस का आपको इस पर एस करना है उसके बाद आपको नेश्ट पर क्लिक कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा activities and services performed in the US उसके बाद आप नीचे जाएंगे और यहाँ पर आप no select करेंगे और इस पर आप ट्रिक करेंगे उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा I am providing tax info for a new exiting payment profile that has not received payment यानी अब यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि अगर आपने एक बार भी YouTube से payment रिसीब किये तो आप first वाले को select करेंगे और अगर आपका एक बार भी YouTube से payment नहीं आया है तो आप second वाले को select करेंगे तो आपको यहाँ पर अपने according चूज कर लेना है कि आपका payment आया है या नहीं आया है तो मेरा भी payment नहीं आया है तो हम first वाले को select करेंगे उसके बाद नीचे जाएंगे और यहाँ पर आपको option मिल जाएगा text reporting का उसके बाद आप नीचे जाएंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा I accept the paper list पर आपको trick कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर option मिल जाएगा submit का आपको submit पर click कर देना है तो अब आपके सामने कुछ इस तरह का option आजाएगा आप यहाँ पर देख सकते है कि text form and withholding WHT rates और आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 15% claim हो गया है और यहाँ पर भी 15% claim हो गया है और नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 0% claim हो गया है यानि आपका form successful submit हो गया है अब आपको कुछ भी नहीं करना है तो दोस्तों इस तरीके से आप US text form को fill करके submit कर हैं तो दोस्तों मेरे समझसे आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कि कीस तरीके से US text form को fill करना है और किस तरीके से submit करना होता है तो दोस्तों I hope आपको आपको आपकी वीडियो काफी पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करें share करें आर हुआ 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 हुआ